हेल्थ, ब्यूटी और प्रोडक्ट्स के रिव्यू से रिलेटेड जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, दांत खाज खुजली चाहे वो 2 से 3 साल पुराना क्यों ना हो, उसको ख़त्म करने का घरेलू उपाय। दोस्तों, दांत खाज खुजली से परेशानी जो है, अक्सर दांत खाज खुजली बढ़ता है क्योंकि पसीने की वजह से या पॉल्यूशन की वजह से, अन्य वजह से दांत खाज खुजली बढ़ते रहता है। तो दोस्तों, यहाँ पे दांत खाज खुजली को परमानेंटली हर्बल के द्वारा किस तरह से ख़त्म किया जाता है उसके बारे में बतला रहे हैं हम आपको। ये देखिए, ये पुदीने की पत्तियां हैं। दोस्तों, पुदीने की पत्तियां हर एक करीब करीब बहुत सारे घरों के आंगन में पाया जाता है। ये पुदीने की पत्तियों का, पुदीने की पत्तियों से किस तरह दांत खाज खुजली को ख़त्म किया जाता है तो उसके बारे में हम आज की वीडियो में आपको बतला रहे हैं। दोस्तों, पुदीने में जो होता है वो उसमें भी बहुत सारे एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, प्रॉपर्टीज़ होते हैं, जो हमारी खुजली के जगह को फंगल इन्फेक्शन बढ़ने से बचाता है और दूसरा बैक्टीरिया को ये ख़त्म करता है। दोस्तों, पुदीने में अन्य भी प्रॉपर्टीज़ पाया जाता है जो कि विटामिन ई पाया जाता है। खुजली के जगह पे जो है विटामिन ई का रिसाव ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से वो जगह सॉफ्ट नहीं होके वो जगह कड़ा हो जाता है, हार्ड हो जाता है। इसके लिए पुदीने का यूज अगर खास खुजली पे करते हैं हम तो वो बहुत ही फ़ायदा देता है। दोस्तों, पुदीने का यूज़, पुदीने की पत्तियों का यूज़ किस तरह से करना है तो आप पुदीने की थोड़ा सा पत्तियां अगर आपके किचन में मौजूद है या मार्केट में भी पुदीने की पत्तियां मिलती है, एक बार पुदीने की पत्तियां खरीद ले तो वो सप्ताह भर आपको फ्रीज़र में स्टोर हो सकता है, फ्रिज में। दोस्तों, उसमें से थोड़ी सी मात्रा में पत्ती निकाल के उसका ताज़ा रस आप निकालना है, या अगर ये संभव नहीं है तो आप पुदीन हरे की जो मिलती है बॉटल, पुदीन हरे की जो रिसिट मिलती है उसको आप ख़रीद के ले लेंगे और पुदीन हरे का रस का आपको यूज़ करना है। तो दोस्तों, पुदीन हरे के रस को आपको किस तरह से यूज़ करना है तो ये देखिए, यहाँ पे पुदीन हरे का रस, ये मार्केट का रस है, तो आपको आधी चम्मच के बराबर ये पुदीन हरे का यहाँ पे हमने ये रस ले लिया है। रस लेने के बाद आपको उसमें कैल्शियम चूना जो होता है वो चूना पंसारी की दुकान में जो पान पे जो चूना यूज़ किया जाता है वो चूना का यूज़ किया है हमने। ये देखिए, ये इसमें थोड़ी सी मात्रा आपको चूने का मिलाना है, ये इतनी सी मात्रा आपको चूने का इसमें मिला देना है। इसको मिलाने के बाद आप इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद आपको ये थोड़े से मिलने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है चूने के साथ पुदीना का, लेकिन इसको किसी तरह अच्छे से मिला के और फिर आपको खुजली वाले जगह को क्या करना है कि इस गर्म पानी से थोड़ा सा धो लेना है। धोने के बाद उसको पोंछ लेना टॉवेल से। पोंछने के बाद फिर उसको हल्का हल्का हाथ की अंगुली से या कॉटन की सहायता से आपको ये जो पेस्ट है, एक लाइटली पेस्ट बना है, उसको आपको यूज़ करना है। तो इस तरह से आपको इस पे यूज़ करना है। ये देखिए यहाँ पे यूज़ कर दिया है हमने। तो आप इस तरह से अगर सप्ताह में 3 से 4 बार अगर इसका यूज़ करते हैं तो आपका खुजली जो है फैलना और ज़्यादा फैलना बंद हो जाएगा, उसमें नरमी आ जाएगी और वो खुजली धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा रेमेडीज़ है जिसको घर में बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं, बना के अप्लाई कर सकते हैं अपने ऊपर। और आप खास खुजली से जो परेशानी आप झेल रहे हैं वो परेशानी से आपको सदा के लिए छुटकारा मिल सकता है। दोस्तों इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये हर्बल है। दोस्तों हम आशा करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। और हाँ, ये भूलेंगे नहीं दोस्तों, सुबह में 7 बजे हम आपके लिए रोज़ नए नए वीडियोज़ हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड आपको देते हैं। धन्यवाद।